जय हिंद, जय भारत दोस्तों। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे rpf constable एसआई और एनटीपीसी के थ्रू जो है आपके वैकेंसी आती है उसके बारे में कि उसकी तैयारी कहाँ से बेहतर तरीके से किया जा सकता है। ठीक है, तो कई लोग जो है कहते हैं कि एक्सपीरियंस मैटर नहीं करता है, तो एक्सपीरियंस मैटर करता है फ्रेंड्स। जो आदमी सफल होता है, ठीक है, तो आपको आसानी से उस रास्ते तक पहुंचा सकता है क्योंकि वह उस रास्ते से गुजरा होता है। जैसे मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगा। आपका भी यूपी पुलिस CONSTABLE का एग्ज़ाम था, मान लीजिए आप रहने वाले हैं रायबरेली के या कहीं दूर के, और आपका सेंटर पहुंच गया गोरखपुर। कहाँ पहुंच गया? गोरखपुर सेंटर पहुंच गया। तो आप गोरखपुर डायरेक्ट रेलवे स्टेशन पे पहुंच जाएंगे, ठीक है, अच्छी बात है, पहुंच गए। लेकिन वहां पे जब आप तो स्टेशन तक पहुंचना एक तरह से क्या हो गया, वैकेंसी आई, आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया। मेरे मतलब बात से समझने का प्रयास करिएगा। जैसे कोई वैकेंसी आती है, एनटीपीसी की आई, rpf constable आया, यूपीएसआई आया, यूपी CONSTABLE आया, आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया, तो ये क्या था आपका, मतलब नॉर्मली कोई भी कर सकता है। जैसे यहां से आपको गोरखपुर जाना है, आप कानपुर से गोरखपुर, रायबरेली से गोरखपुर, कहीं से जाके डायरेक्ट आप ट्रेन पकड़ लिए, पहुंच गए। लेकिन उसके बाद जो अगला चरण होता है एग्जाम निकालने का, यानी कि मेन टारगेट जहां पे, जैसे अब गोरखपुर तो आप पहुंच गए, लेकिन अब आपका एग्जाम सेंटर वहां से मान लीजिए सात आठ किलोमीटर दूर है, तो सबसे मेन चीज अब वहीं से आपकी परेशानियां, दिक्कतें जो भी हैं स्टार्ट होती हैं। तो जो आदमी वहां पे रहने वाला है या जो उस पोस्ट का एग्जाम क्लियर कर लेता है, तो उसके पास देखो कुछ ना कुछ तो एक्सपीरियंस आ जाता है कि इस एग्जाम को कैसे क्लियर किया जाएगा। तो इस बात को आप हमेशा नोट करके रख लीजिएगा, ठीक है। तो एनटीपीसी का वैकेंसी मैंने दो बार दिया है एग्जाम, एक तो 2016-17 वाला, तब मैंने भरा था बिलासपुर बोर्ड से, और 2019 वाला। 2016-17 वाले में मैं कहाँ तक पहुंचा था, तो बदकिस्मती बोले या जो भी उसको बोल सकते हैं, मेरा फॉर्म, मैं आता हूँ ओबीसी नॉन क्रीम लेयर में, और मेरा फॉर्म फिलअप हो गया था ओबीसी क्रीम लेयर में, क्योंकि उस समय मेरे पास बस एक कीपैड वाला छोटा सा मोबाइल था और उसको भी मैं बहुत कम यूज करता था 2016-17 में। 2016 के बात है, लगभग 2015 लास्ट में वैकेंसी आई थी ये। तो हुआ क्या, मैंने एक लोग को दिया तो उन्होंने मेरा फॉर्म ओबीसी क्रीम लेयर से डाल दिया और जब फाइनल मेरिट बना तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक मैं पहुंचा और फाइनल मेरिट में मैं जनरल का जो कट ऑफ होता है वहां पे पॉइंट फाइव थ्री मार्क्स से कट गया और मेरा जो कट ऑफ था ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर का उससे मेरा पॉइंट एट सिक्स अधिक था। लेकिन वही कहते हैं, मेरे के बाद, मेरे से बाद पंचानवे रैंक तक सिलेक्शन हुआ, मेरा छिहत्तर रैंक था बिलासपुर बोर्ड में, मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया। लेकिन मैंने हार नहीं माना। उस दिन मैंने ठान लिया था कि सिलेक्शन तो लेना है और अब लेना है जनरल कैटेगरी से लेके दिखाऊंगा किसी न किसी में। तब मैं सीआईएसएफ में जॉब भी करता था उस समय, तो आप समझ सकते हैं सीआईएसएफ पैरामिलिट्री फोर्सेज में जॉब करते हुए साथ में एग्जाम का तैयारी करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन अगर आप किसी काम को कंटिन्यू करते रहेंगे तो आपको सफलता मिलना निश्चित ही है, ठीक है। फिर आई वैकेंसी 2019 में, तो जब फर्स्ट पेपर हुआ तो फर्स्ट पेपर जो मेरा था ऐसे दिन था, ठीक है, उस दिन मेरी माँ का दसवीं था, मतलब जो मरने के बाद होता। तो किसी तरह मैं दंतेवाड़ा से जाके आगरा में एग्जाम दिया, दसवीं के दिन था, अपना मतलब किसी तरह मनोबल रख के, और मेरे 83 मार्क्स आए थे। और जबकि उसके कुछ दिन पहले कैंसर का ट्रीटमेंट के लिए माँ का मैं बहुत ज़्यादा पढ़ाई भी नहीं कर पाया था। बस मैं कुमार गौरव सर का बताऊं, करंट अफेयर का जो मैराथन का वीडियो था, क्योंकि ऐसे कंडीशन में आदमी भाई नहीं पढ़ पाता है, भले ही आप कुछ भी कर लीजिए। बस उनका मैंने मैराथन का वीडियो देखा तो वहां से लगभग सात आठ में से पांच क्वेश्चन फंस गए थे, चार पांच क्वेश्चन। और बाकी मेरा मतलब मैथ तो रीजनिंग अच्छा ही था ही, तो लगभग 83 मार्क मेरे बन गए थे 100 में से। सेकंड पेपर मैंने नहीं दिया क्योंकि चार, चार के लिए क्वालिफाई किया था, चार लेवल के लिए क्वालिफाई किया था मैंने। सेकंड पेपर नहीं दिया क्योंकि यूपीएसआई का जस्ट दो दिन पहले फाइनल रिजल्ट आ गया था और मेरा सिलेक्शन हो गया था, तो मैंने फिर एनटीपीसी की तरफ मूव करना उचित नहीं समझा। तो अब इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है, एक मिनट। तो देखिए यहाँ पे जो rpf constable का होता है एग्जाम, आपका rpf constable, RPF SI और एनटीपीसी के प्री में तो 100 मार्क होते हैं, लेकिन एनटीपीसी का जो सेकंड पेपर होता है उसमें 120 क्वेश्चन होते हैं।
अब rpf constable एसआई की बात करें, 35 अंक अंक गणित से आते हैं, 35 अंक आपके रीजनिंग से आते हैं, सामान्य जागरूकता 50 अंक का होता है। परीक्षा की अवधि जो होती है 90 मिनट होती है। प्रश्नों की संख्या 120, प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 1/3 अंक नकारात्मक होता है, यानी 3 क्वेश्चन आप गलत करेंगे तो एक सही क्वेश्चन का आंसर आपका कट जाएगा। चलिए अब बात आ जाती है कि हम कौन सी किताबों को पढ़ें और कैसे पढ़ें। किताबें तो मार्केट में मिल भी जाती हैं, बाय the way कोई गाइडेंस कर दिया कि ये बुक ले लो पढ़ लो, लेकिन उस किताब को पढ़ने का बेस्ट तरीका क्या हो सकता है, सबसे मैटर ये करता है। तो मैं इसका लिंक उंक नहीं देने वाला हूं, क्योंकि लिंक देने से आदमी फिर, जैसे मान लो मैं फ्लिपकार्ट पे इसका लिंक देता हूं तो कुछ इससे मुझे प्रॉफिट जनरेट होने लगेगा, तो मैं पर्सनल प्रॉफिट नहीं चाहता हूं, बस आपका प्रॉफिट चाहता हूं इस वीडियो से, ठीक है। व्यक्तिगत रूप से मैं इस वीडियो को बनाने के पीछे अपना मतलब फाइनेंशियली कुछ प्रॉफिट नहीं चाहता हूं, नहीं तो इन सब का लिंक दूंगा, अगर 100 बच्चे भी खरीदेंगे तो बहुत कुछ उससे पैसा जनरेट हो सकता है, लेकिन मेरा ऐसा कोई लालच या वो नहीं है, ठीक है। तो क्या डायरेक्ट आप rpf constable का मॉक टेस्ट देना स्टार्ट कर दें, क्या ये उचित रहेगा? ये आपका प्रीवियस ईयर है 26 सेट और ये आपका 25 सेट जो है मॉक टेस्ट है। क्या आप डायरेक्ट इसको करना स्टार्ट कर दें, उचित रहेगा? तो मैं कहूंगा नहीं, आपको डायरेक्ट इनको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। तब क्या करना चाहिए आपको, सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, ये बुक लेनी चाहिए मैथ और रीजनिंग के लिए, ठीक है। इसको पढ़ना कैसे है मैं बताता हूं आपको। ये आपका बुक है रेलवे का गणित का सीरीज टू, ध्यान से देख लीजिएगा, सीरीज टू है। इसमें आपके लिखे हुए हैं बत्तीस सौ प्लस एमसीक्यू और चैप्टर वाइज, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आप बुक लेना भी रहेगा तो ये चैप्टर वाइज लीजिएगा। इसमें 2018 से 2022 तक रेलवे द्वारा पूछे गए टीसीएस के सभी प्रश्न हैं। या आपको कहीं PDF मिल जाता है 2018 से 22 तक, यानी रेलवे के सभी एग्जाम के, तो वो भी बेटर है। और ये आपका है रीजनिंग का, चैप्टर वाइज होना चाहिए। सबसे पहले जो आपका स्टडी का शुरुआत होना चाहिए वो चैप्टर वाइज होना चाहिए। तो लगभग यहाँ पे 3200 प्रश्न यहाँ पे हैं, 3200 प्रश्न यहाँ पे हैं। जब इनको आप 50 से डिवाइड करोगे और इसको 50 से डिवाइड करोगे, ठीक है, तो लगभग ये आपका कितना हो जाएगा 64, और ये भी कितना हो जाएगा 64। तो इसको पढ़ने के लिए, दोनों बुक को पढ़ने के लिए जहां तक मुझे लगता है पर डे आपको कम से कम मिनिमम 50 क्वेश्चन रीजनिंग के, 50 क्वेश्चन मैथ के सॉल्व करने चाहिए। मुझे मतलब ये मैं मानता हूं।
अगर आप डेली, अब सोचेंगे क्या सर हम डेली स्टडी करें, नहीं, आपको क्या करना है यहाँ पे ऐसा तरीका बताइए। देखिए तीन महीने समय मान लीजिए, क्या तीन महीने जो है समय मान लीजिए, तीन मंथ तीन मंथ दोनों का मिक्स करके, ठीक है, तीन तीन मंथ और एक साथ। अब देखिए अब आपको क्या करना है, पांच दिन मान लीजिए आपने क्वेश्चन नंबर मतलब एक दिन में पचास क्वेश्चन किया, क्वेश्चन नंबर एक से ढाई सौ तक आपने पांच दिनों में, एक हफ्ते में मंडे टू फ्राइडे तक आपने ढाई सौ क्वेश्चन कर लिए। अब ढाई सौ क्वेश्चन जो है करते समय क्या करना है आपको, जो क्वेश्चन आपसे आसानी से हो जाते हैं उसको नहीं, लेकिन जो क्वेश्चन आपका टाइम टेकिंग लगता है या जो क्वेश्चन आपसे नहीं होते हैं उनको आप क्या करिए, हैश का चिन्ह बना लीजिए, जो क्वेश्चन आपसे नहीं होते हैं। तो लगभग इन ढाई सौ प्रश्नों में आपको ऐसे मान लो पचहत्तर प्रश्न मिल गए, कितने मिल गए, पचहत्तर प्रश्न मिल गए, सौ प्रश्न मिल गए, जो भी मिल गए। अब आपको इनको क्या करना है, सैटरडे और संडे को दो दिन मतलब रिवीजन करिए, जो प्रश्न आपसे नहीं हुए हैं उनको रिवीजन करिए, ठीक है। और अब उनमें भी देखिए कि कौन से ऐसे प्रश्न हैं कि जब आप उनको दोबारा करते हैं तो आसानी से हो जाते हैं या याद रहते हैं, मतलब एक बार करने के बाद दोबारा करने जाते हैं तो आसानी से हो जाते हैं। और फिर भी आपको सैटरडे और संडे को नहीं होते हैं तो उनको आप क्या करिए, स्टार बना दीजिए। स्टार वाले प्रश्न वो होंगे जो आपसे सैटरडे और संडे को भी सॉल्व नहीं होंगे। दोनों में यही काम करना है आपको, दोनों में। इस तरह से आपका क्या हो जाएगा, लगभग तीन महीने में मैं बताऊं आपको ऐसे प्रश्न इन दोनों बुक में पता चल जाएंगे कि जो आपके स्टार वाले हैं, यानी जो सैटरडे और संडे को भी आपसे नहीं हो पाते थे। अब होगा क्या, जैसे क्या होता है जब एग्जाम आता है तो बच्चे क्या है मैराथन की तरफ भागते हैं कि मैराथन। लेकिन एक बात बता दूं दोस्त, आपको जैसे इस किताब को मान लो आपने तीन महीने पढ़ा तो यहां से बत्तीस सौ में से पांच सौ से आठ सौ प्रश्न ऐसे मिल जाएंगे, पांच सौ से आठ सौ ऐसे प्रश्न मिल जाएंगे जो आपसे नहीं लग पा रहे हैं, बाय the way star वाले प्रश्न मिल जाएंगे। लेकिन जब आप मैराथन क्लास लेते हो किसी का तो अधिक से अधिक वहां पे आपको एक दिन में तीन सौ क्वेश्चन कराए जाएंगे और आपको दो सौ क्वेश्चन आ रहे होंगे और सौ क्वेश्चन जो है बस आपके लगभग काम के होंगे। तो आप एक दिन अपना पूरा वक्त बिता देंगे और आप सौ क्वेश्चन गेन कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे आपका पूरा कवर हो जाएगा। पाँच सौ से आठ सौ प्रश्न जो नहीं आ रहे हैं, आप चाहेंगे तो अधिक से अधिक मैं बता दूं दो दिनों में।
सिर्फ दो दिनों में पूरा एक किताब का, मतलब दो दिनों में इस किताब का पूरा रिवीजन कर लेंगे, क्योंकि एग्जाम के समय में उन्हीं प्रश्नों को पढ़ा जाता है जो आपसे नहीं बन रहे होते हैं। अगर आप उन प्रश्नों को भी पढ़ने लगेंगे जो आपसे आसानी से हो जाते हैं तो आपका वक्त जाया होगा, बर्बाद होगा। और इससे क्या होगा कि आप जो है मान लीजिए अपना समय उन प्रश्नों में भी देने लगेंगे जो प्रश्न आपसे बन जा रहे हैं। तो होता क्या है दोस्तों, जो स्टूडेंट एग्जाम के समय में तैयारी करना स्टार्ट करते हैं और आप पूरे छह महीने तैयारी किए तो उन स्टूडेंट में और आप में कोई फर्क नहीं बच जाएगा। तो उनमें और आप में फर्क अंतर पैदा करने के लिए ही एक काम किया जाता है कि आप उन क्वेश्चंस को मार्क करके रख लीजिए कि कौन से क्वेश्चन हमको नहीं आ रहे हैं और एग्जाम के समय हमको रिवीजन करने। ये बहुत बेस्ट तरीका होता है, ये मैं करता था, ठीक है। फिर आ जाते हैं, ये देखिए आपका ये क्या है, सेट वाइज है। जब आप तीन महीने क्या कर लीजिए, तीन महीने जब आप पढ़ लेंगे चैप्टर वाइज तो आपको सभी चैप्टर का क्या हो जाएगा, अच्छा खासा नॉलेज हो जाएगा। तीन महीने जब आप पढ़ लेंगे, फिर बारी आती है तीन महीने अब मिक्स क्वेश्चन करने की, मतलब सभी चैप्टर का मिक्स करने का, ठीक है। अब क्या करना होता है, तो क्या हम अब चैप्टर वाइज पढ़ना छोड़ देंगे क्या? अब हमारे पास प्रश्न आता है, क्या अब हम चैप्टर वाइज पढ़ना छोड़ देंगे क्या? नहीं भाई, चैप्टर वाइज पढ़ना छोड़ना नहीं है। देखो अब चैप्टर वाइज को कैसे पढ़ना है, देखो जैसे यहाँ पे आपको क्या है, सेट वाइज है, तो आप यहाँ से क्या करिए, अगर मान लीजिए 25 प्रश्न का है या 35 प्रश्न का है, तो अब आपको अपना स्टडी बढ़ाना होगा। तीन महीना में अब आप थोड़ा पक चुके हैं, तो अब आपको कम से कम 70 क्वेश्चन यहाँ पे और 70 क्वेश्चन यहाँ पे, ठीक है। क्या करना होगा, 70 क्वेश्चन यहाँ पे, 70 क्वेश्चन यहाँ पे, क्योंकि अब बहुत ज्यादा ऐसे प्रश्न होंगे जो आपको आने लगे होंगे। अब जैसे मान लीजिए आपने मिक्स टेस्ट दिया, मिक्स टेस्ट देने के बाद देखिए किस चैप्टर के क्वेश्चन आपसे गलत हो रहे हैं, क्या किस चैप्टर के क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, तो उनमें से क्या करिए, जो चैप्टर के क्वेश्चन गलत हो रहे हैं उन चैप्टर को मतलब एक नजर से देख लिया करिए कि किस टाइप के प्रश्न मेरे से गलत हो जा रहे हैं, और उनको एक कोशिश करिए एक कॉपी में वैसे प्रश्नों को नोट कर लिया करिए जो आपसे बार-बार गलत हो रहे हैं। उसी तरह आपको रीजनिंग में बहुत ज्यादा समस्या तो होने वाली नहीं है, क्योंकि रीजनिंग जो है आपका एक मेंटल, आपका बुद्धि का नॉर्मल सा चीज होता है, क्वेश्चन को जो देख लेंगे वो आने लगेगा, बस इसको एक थोड़ा हल्का नजर से रिवीजन का जरूरत पड़ता है। लेकिन बार-बार जैसे रिवीजन करते जाएंगे आपका टाइम जो होगा कम होते जाएगा।
और ये जो भी चीज मैं बता रहा हूं आपको स्टॉप वॉच लगा के करना है, ताकि आपके अंदर शुरू से ही समय कम लगाने की क्षमता पैदा हो। आपके साथ कमियां क्या हो रही हैं मैं बता रहा हूं। आप टीचर जैसे आप अधिकतर क्या कर रहे हैं, कोर्स खरीद रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूं कोर्स खरीदना बुरी बात नहीं है, अगर आपको खुद से नहीं समझ में आ रहा है तो कोर्स तो खरीदना ही पड़ेगा, लेकिन अगर आप खुद से थोड़ा बहुत पढ़ सकते हैं, कुछ क्वेश्चन नहीं आ रहा है कहीं ग्रुप में डाल के पूछ सकते हैं, ठीक है, तो आपको क्या करिए, कोर्स खरीदने से क्या होता है, बच्चा पूरी तरह कोर्स पे डिपेंड हो जाता है, फिर वो सोचता है कि मेरा सिलेक्शन इस कोर्स से हो जाएगा, क्योंकि वहां पे आपको कोई ये नहीं कहेगा कि ये वाली किताब अच्छी है खरीद लो, क्योंकि वहां पे भी जो होगा वो अपनी ही किताब बताएंगे, ठीक है। तो उसके बाद क्या होगा, उन आप एक ही सोच के सांचे में ढल जाएंगे। आप एक ही सोच का जो सांचा है उसी सोच में कैद हो जाएंगे। आप जब भी थोड़ा सा पेपर पैटर्न में बदलाव हो जाएगा आप हक्का बक्का हो जाएंगे कि ये तो पूरा पैटर्न ही बदल गया। लेकिन जब आप कई सोच के सांचे में ढल जाएंगे, यानी लिक्विड फॉर्म में बन जाएंगे, तो आपको बाल्टी में रख दिया जाए या गिलास में रख दिया जाए या कहीं भी, मतलब हर जगह पे हर स्थिति में क्या हो जाएंगे, ढल जाएंगे। तो इसको करने के बाद जो है, और जो तीन महीना वो बताया और इसमें लगेगा दो महीना लगभग, कितना, तीन महीना मैंने उसको बताया और इसको करेंगे तो आपको लगेगा दो महीना, क्योंकि इसमें एक हफ्ते में साढ़े तीन सौ क्वेश्चन कवर होंगे, तो लगभग लगभग आपका जाके नौ हफ्ते में ये आप पूरा कर लेंगे, ठीक है। नौ हफ्ते में जो है ये दोनों किताब आपका पूरा हो जाएगा। अच्छा, यहाँ भी आपको वही प्रोसेस करना है, स्टार और हैश वाला, यानी पांच दिन पढ़िए, जो क्वेश्चन नहीं आते हैश का निशान लगाइए, संडे और सैटरडे को रिवीजन करिए, जो क्वेश्चन अब भी नहीं आ रहे हैं उनको स्टार के साथ रखिए। अब ये तो आपका एनटीपीसी का बुक का हो गया, फिर बताता हूं। अब देखिए, अब आ गया आपका सेट मारने का बारी। पांच महीना आपने अगर उन सब मैथ रीजनिंग का जो मैंने बताया तरीका पढ़ लिया, तो पहले दो ही बुक प्रयास करिएगा परचेस करने का, सभी बुक एक साथ मत परचेस कर लीजिएगा। अब क्या बारी आती है आपकी इसकी प्रैक्टिस सेट मारने। अब आप क्या करिए, एक महीने मतलब ये 26 सेट ए है, 25 सेट ए है, तो आप क्या करिए दोनों बुक का एक एक सेट, एक प्रीवियस ईयर और एक मॉक टेस्ट, इन दो, एक सुबह में एक शाम में लगाइए और एनालिसिस करिए कि आपका कौन सा चीज वीक है। अरे दो महीने आप चैप्टर वाइज मैथ और रीजनिंग पर फोकस कर देंगे ना, जैसे मैंने बताया था मिक्स, जब आप मिक्स सेट मारेंगे और हर दिन देखेंगे कि मेरा कौन सा चैप्टर वीक है, भाई अच्छा होते जाएगा। जो ये तरीका मैं बता रहा हूँ ना, छह महीना में इतना गजब का आपके अंदर सुधार होगा कि आप सोच भी नहीं पाओगे, ठीक है। तो अंतिम जो महीना में एक महीना रहेगा आपका प्रैक्टिस सेट का काम रहेगा। तो इस तरह के छह महीने के प्रोसेस से आप rpf constable हो या rpf si हो या एनटीपीसी का वैकेंसी हो, शानदार अंक ले आएंगे। और करंट अफेयर के लिए एडुटेरिया और कुमार गौरव सर को फॉलो करिएगा, बहुत मतलब शानदार बताते हैं, क्या शानदार मुझे लगता है। तो एनटीपीसी के लिए भी यहाँ देख सकते हो, ये आपका इकतीस सेट पड़ा हुआ है, ठीक है, ये बुक है। और ये अधिकतर जगह आपको नहीं मिलेगा, रुक्मिणी के प्लेटफॉर्म मतलब रुक्मिणी प्रकाशन का जो ऑनलाइन वेबसाइट है वहीं से आपको परचेज करना पड़ेगा, या कहीं से आपको PDF मिल जाए तो और अच्छी बात है। तो मेरा मतलब बच्चे बोले थे कई बच्चों, सर rpf constable और इसके बारे में बताइए। अब आ जाती है बारी, ये तो हो गया मैथ और रीजनिंग का, ये तो बात हो गया मैथ और रीजनिंग का। अब जीके की बात कर लेते हैं हम लोग, किसका बात कर लेते हैं, जीके कैसे अच्छा करें। तो जीके के लिए आपको प्रीवियस ईयर तो पढ़ना ही चाहिए, रुक्मिणी का भी प्रीवियस ईयर पढ़ सकते हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर जरूर पढ़िए। और साथ में आप घटना चक्र का बुक से शॉर्ट नोट बनाइए। किससे? घटना चक्र का बुक से शॉर्ट नोट बनाइए। घटना चक्र का बुक मैं देखता हूँ यहाँ पे, हाँ यहाँ पे है, दिखा देता हूँ आपको। इस तरह से ये आपका है, ठीक है, इस तरह से शॉर्ट नोट बनाने का मतलब ताकि एग्जाम के समय में आपको मैराथन और, और उनके चक्कर में न पड़ना पड़े किसी के, आप सेल्फ डिपेंड रहें और रिवीजन कर सकें। एग्जाम के समय में नई चीजों को पढ़ना बेवकूफी होती है मेरे भाई। बस करंट अफेयर अंतिम हफ्ते में पढ़ा जाता है, अंतिम हफ्ते में एग्जाम से अंतिम हफ्ते या दस दिन पहले करंट अफेयर जितना पढ़ लो पढ़ लो, नहीं तो बाकी नई चीजें नहीं पढ़ी जाती हैं, ठीक है। बाकी रेलवे का आप प्रीवियस ईयर भी देख सकते हैं जो भी जीके का रहे, और बाकी किताबें अच्छा है, शानदार है, इससे शॉर्ट नोट बनाइए, पढ़ाई करिए, मस्त मजा आएगा आप, ठीक है। तो आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बीच-बीच में मैं आपको गाइडेंस देता रहूंगा और कुछ प्रयास करता हूं कुछ एक्स्ट्रा मतलब करने का, जिससे आप लोगों को फायदा हो सके। मैं मॉक टेस्ट और भी चीजें कराते रहूंगा, ये सब किताब मैं प्रयास करूंगा खुद मंगाऊं और इनके क्वेश्चंस आपको करवाऊं, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा rpf constable SI और एनटीपीसी वैकेंसीज के लिए। जितना भी मेरा पूरा एक्सपीरियंस है उसको झोंक दूंगा और आपको फाय-, मतलब फायदा हो सके उसके लिए काम करूंगा। तो जय हिंद, जय भारत। बाकी आपका कोई डाउट रह जाता है तो वीडियो में कमेंट करिएगा, मैं बताने का प्रयास करूंगा।